गाइस तितलियों के पास मूह नहीं होता है जो नहीं भोजन को काटने या चबाने में सहायता कर सके इसके बज़ाए उनके पास एक सूंड जैसे सरंचना होती है जिसे प्रोबोसिस कहा जाता है जिसका उप्योग हुई फूलों का रस अर्थात नक्टर पिने के लिए करती है लेकिन इस प्रोबोसिस में किसी भी प्रकार की कोई टेस्ट बढ़ी नहीं होती मुँ में टेस्ट बढ़ी नहीं होने के कारण तितलिया स्वाद को मुँ से अनुभव नहीं कर पाती है तितलियों को स्वाद अपने पैरों से मिलता है क्योंकि उनके टेस्ट बर्ड्स पैरों में होते हैं वे अपने भोजन पर खड़े होकर इनका स्वाद ले सकती है दोस्तों यह सुनने में थोड़ा अजीब जरूर है परन्तु पैरों में टेस्ट बर्स होना तितली की जीवन में बहुत ही महतोपुन घटना में सहायक होता है एक पत्ती पर खड़े होकर तितली इन टेस्ट बर्स के द्वारा यह जान लेती है कि अंडे देने के लिए अच्छा है या नहीं तितली यह जान जाती है कि यह पत्ता अंडे स निकलने वाले बच्चों के लिए भोजन है या नहीं तो गाइस कैसे लगी इंफोर्मेशन आपको कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं